नमस्कार, स्वागत है आपका NationalKhabar में। गौरी खान हुई इक्यावन की। तीसरे बच्चे का लिंग परीक्षण करवाने से लेकर drugs के साथ एयरपोर्ट में पकड़े जाने का केस होने तक। जी हां, shahrukh khan की पत्नी गौरी खान का आज बर्थडे है। आज का दिन बाकी सालों से कुछ मुश्किल भरा ज़रूर है, लेकिन क्रूज drugs पार्टी मामले में आज Aryan Khan की जमानत पर फैसला आने वाला है। आज जन्मदिन के खास मौके पर आपको बताते हैं कि कब और कैसे सुर्खियों में रही हैं गौरी खान। जी हाँ, गौरी खान कुछ सालों पहले उस वक्त सुर्खियों में आ गई थी जब खबरें उड़ी थी कि गौरी खान को बर्लिन एयरपोर्ट में ड्रग के साथ पकड़ा गया है। पुलिस द्वारा इस मामले में कोई आपराधिक स्टेटमेंट सामने नहीं आई। हालांकि खबरें ये भी थीं कि गौरी drugs एडिक्टेड भी हैं। खबरें लगातार सामने आने के बाद इन सभी खबरों को गौरी ने लाइफस्टाइल मैगजीन को दिए एक इंटरव्यू में एक अफवाह बताया था। गौरी ने कहा है कि उन्हें इस तरह की खबरों से अब कोई फर्क नहीं पड़ता है। तीसरे बच्चे का करवाया था लिंग परीक्षण। shahrukh khan के तीसरे बच्चे का जन्म मुंबई के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में सरोगेसी से हुआ था। shahrukh khan और गौरी पर आरोप था कि उन्होंने बेटे की चाह में लिंग परीक्षण करवाया है। मामला सामने आने पर महाराष्ट्र के रेडियोलॉजिस्ट एसोसिएशन ने पहले ही उनकी शिकायत स्वास्थ्य मंत्रालय और पीसीपी एनडीटी कमेटी से की थी। साथ ही एक एनजीओ ने भी गौरी खान के खिलाफ कंप्लेन की थी। तो आप सभी हमारे साथ जुड़े रहिए और भी खबरों को जानने के लिए धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर और इंस्टाग्राम पर, लाइक करें फेसबुक पर और ज़्यादा जानकारी के लिए NationalKhabar की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ NationalKhabar.